तो आप इस वीडियो को भी देखें आपको बहुत को सीखने मिलेगा और अच्छा भी लेगा आज की वीडियो हमारी बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है तो हम आज ना हमारे इदर हड़ापा में फकास बाई का साइटे पे हम उदर आए हैं लाब बढ़ का है इसमें फ इड़ करने हैं तो नंबर भी आपको दे दी जाएगा तो यह देख लें बाई ने पियर लगाया हूए माशाला इधर फीचल और लुटेनो का पेर है माशाला इधर अनुबिनों गहरा है और इधर फिचल माशाआला से इधर बी आएं यह फिचल के दो पेर यह देख वकास बे, यह कौन सी क्वालटी है? यह पार्दू है और ब्लू फिशरी है Okay, माशालल से यह फीशर है ब्रीड इसकी आई है ना फास बे जिसकी ब्रीड आई वो दिखा दें यह फीशर का पेर है और माशालासे चार बेबी आगे हैं माशालासे बहुत ही अच्छे हैं पांच है माशालास पांच बेबी हैं यह आपने पॉस्टर की हुए है ना ओके और माशालासे यह अलबीनों के पीस हैं और यह लुटीनों के सब्सक्राइब करते हैं कि अगर किसी बाई को चाहिए तो राप्ता कर सकता है उपर नबर में ने दे दिया तो आप राप्ता कर सकते हैं जिस बाई ने लेना है वकास भी इदर ब्रीड आई माशाला से एक बिद्धा दो बची आगे माशाला से दूसरे यंडे फटाईल है और बीकिदर इदर यह अंचे अलबिनों का प्यार माशाला से और देख ले और माशाला से चार बचे कि वकास भी और कि दर है कि इधर भी अलबीनों का पेर है कि मेल ने अंडे विगरली कर दिया माशाला से यह देख लें और भी काफी बुक्स में अशला से आ गी है तो आम डिस्टरब नहीं करना जाते हैं और माशाला से यह वकास भाई का सैट पर देख लें माशला कितना यह प्यारा बनाया हुआ है वकास भाई ने आज में वकास भाई के साइट पर वीडियो बनाने आया था मगर मैंने सोचा कि फिशल के दो पियर ले जाता हूं यह मैंने चार पीस में खरी लिए हैं फिशल के तो आप बाई कमिट में जरूर बताना कि वकाई को आपको कैसा लगा भी और यह चार पीस भी कैसे ले और माशाला से इधर बाई के बाई ने अपना ना कोक्टल पगारर का सैट बनाया हूआ है यह देख लें तो के फ्रेंड तो वकास भाई से हम फिशल के चार पठी लेकर आगे हैं माशाला से देख ले बहुत यह अच्छी क्वालिटी के यह देख लें यह ना मैंने पट्टे खरीदें इसलिए कि जब मैं इसे ब्रीड नहींगा तो अच्छी देंगे ठीक है और माशाला से यह मेरे अपने बार्ज है और मैं इसको अब छोड़ता हूं ठीक है इधर मैंने यह जो उपर वाला मेरा साटव है यह देख लें अब प्रेंड लेड़ फ़लाई देनी है जब आपने पठा खरीदना है फ्रेंड तो आपने इनको फलाई देनी जितनी हो सके मतलब मतलब इतनी के उट कर दूसरी स्टिक पर जा सके मतलब मेरे पास तो इतनी है कि चार फुट नी इस तरह और जो इसकी लंबाई इस तरह है वो तकरीबन बारा फुट है तो यह जितना मर्जी उट सकते हैं इनके फलाईंग जितनी फलाईंग अच्छी होगी उतनी अच्छी यह ब्रीड द अब यह जाए है हुआ कहीं से सर्द जुआ होती वो दाखल नहों सके अब यह उपर मैं इनको छोड़ता हूं फिर दिखाते हैं आपको ओके फ्रैंट तो यह देखने में ने छोड़ दी हैं और एक पीज यह देखने बार आ गया है इसको पकड़के इधर छोड़ती हैं प है अब तो यह दो आज की वीडियो उम्हेद करते हैं कि आपको अच्छी लगी तो अगर अच्छी लगे तो अपने दोस्तों को साथ शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नहें तो सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि काफी सारे दोस्ता हैं जो वीडियो देखते हैं मग अगर सब्सक्राइब नहीं करते हैं तो मेरबानियो के सब्सक्राइब किया करें क्योंकि हम इतनी मेना से वीडियो बनाती है ठीक है तो मेरबानियो के ओकित फ्रेंड द्वा में जाना रखना आला है झाला है